खबर धौलपुर के सदर्थानक शेतर से है जहां ननिहाल हाई नावालिक बच्ची से दुष्क्रम का मामला सामने आया है S.P. अजे सिंग ने बताया कि आठ साल की मासूम बच्ची के साथ एक युवक ने दुष्क्रम की इस वारदात को अंजाम दिया और दुष्क्रम के बाद पेड़ता के नाना और आरोपी पक्ष के लोग बच्ची को सरकारी चिकित सक रामविलास गुर्जर के नेजी नर्सिंग होम लेकर पहुँच गए जाकरी 20 घंटे तक उपचार के बाद भी पेड़ता को अधिक ब्लीडिंग होने से हालत और बिगड़ गई वहीं मामले की जानकारी मिलने पर पेड़ता के पिता ने पुलिस को सूचना दी और इसके बाद स्पी अजे सिंग और अथाना प्रभारी विजे मीरा नर्सिंग होम पहुचे और अस्पताल और पेड़ता को जिला अस्पताल में भरती करवाया और फिलाल पुलिस पूरे मामले की तहकीकात में जुट गई है